देश में त्योहारी सीजन शुरू होने को है, लेकिन इससे पहले ही खाद्य तेलों की कीमतों में हुई बढ़ोतरी ने आम जनता के रसोई का बजट प्रभावित कर दिया है। दरअसल सरकार के द्वारा लिए गए खाद्य तेलों पर आयात शुल्क बढ़ाने के निर्णय के बाद अब देश में sarson, सूरजमुखी और पाम तेल के दामों में भी अचानक उछाल देखने को मिला है। दरअसल sarson तेल की कीमतों में बीते महीने 26 परसेंट से अधिक की तेजी दर्ज की गई है। जानकारी के अनुसार 25 अगस्त 2024 को sarson तेल का मूल्य एक सौ उनतालीस रुपये प्रति किलो था, जो अब बढ़कर एक सौ इक्यावन दशमलव आठ पाँच रुपये प्रति किलो हो गया है। इतना ही नहीं, इसी तरह पाम oil और सूरजमुखी तेल की दरें भी लगभग 14 परसेंट और 8 परसेंट तक बढ़ चुकी हैं। डिपार्टमेंट ऑफ कंज्यूमर अफेयर्स के price मॉनिटरिंग डिवीजन के अनुसार तेल की कीमत में बड़ा उछाल आया है। जानकारी के अनुसार ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर भी तेल की कीमतों में जबरदस्त उछाल देखने को मिल रहा है। बता दें कि sarson तेल की कीमतें छब्बीस दशमलव छह एक परसेंट बढ़कर एक सौ छिहत्तर रुपये प्रति किलो तक पहुंच गई हैं। इसके साथ ही सूरजमुखी और पाम oil की कीमतों में भी जबरदस्त तेजी देखने को मिली है, जिससे उपभोक्ताओं की मुश्किलें बढ़ती हुई दिखाई दे रही हैं। इसके साथ ही आंकड़ों के अनुसार अन्य तेलों की कीमतों में भी तेजी दिखाई दे रही है। दरअसल सूरजमुखी तेल की कीमत एक सौ उन्नीस दशमलव तीन आठ रुपये से बढ़कर एक सौ उनतीस दशमलव आठ आठ रुपये प्रति किलो, जबकि पाम oil अट्ठानवे दशमलव दो आठ रुपये से बढ़कर एक सौ बारह दशमलव दो रुपये प्रति किलो तक हो चुकी है। जबकि मुख्य रूप से उपयोग में आने वाला सोया तेल की बात की जाए तो इसकी की दरें भी एक सौ सत्रह दशमलव चार पाँच रुपये से बढ़कर लगभग एक सौ सत्ताईस दशमलव छह दो रुपये प्रति किलो हो गई हैं। दरअसल तेलों कीमतों में बढ़ोतरी की मुख्य वजह पर नजर डालें तो इसमें सरकार द्वारा खाने के तेल पर आयात शुल्क को 20 परसेंट तक बढ़ाना बड़ी वजह मानी जा रही है। इसके साथ ही खाद्य तेलों पर भी यह शुल्क 12.5 परसेंट से बढ़ाकर 32.5 परसेंट कर दिया गया है, जिससे इन तेलों की कीमत में उछाल आया है। हालांकि सरकार द्वारा यह निर्णय घरेलू किसानों के हितों की रक्षा के लिए लिया गया है, लेकिन अब इससे आम जनता पर भी महंगाई का बोझ बढ़ रहा है। Bureau report, Market Times TV.